अभी हम पढ़ेंगे class eighth geography unit two. Hello everyone, इस यूनिट में हम लोग पढ़ेंगे Land, Land के बारे में, ज़मीन के बारे में, Soil इज़ मिट्टी के बारे में, पानी के बारे में, Natural Vegetation जितने भी प्राकृतिक पेड़ पौधे हैं इनके बारे में, wild life resource, wild life से जितने रिसोर्सेज मिलते हैं। वाइल्ड लाइफ मतलब जंगली जीवन, जंगली जीवन का मतलब होता है जैसे हम लोग बात करें टाइगर, लॉयन, इन सबसे। ये एक स्टोरी दी गई है दो लोगों के बीच में, एक तंजानिया अफ्रीका में और एक न्यूजीलैंड में। दो फार्मर्स थे, वो किस तरह से उनकी लाइफ डिफर करती है तो वो दिखाया है। एक स्मॉल फार्मर है, एक बिजनेस के तौर पे लेता है, तो दोनों की लाइफ में, लाइफस्टाइल में बहुत डिफरेंस है। अभी जो डिफरेंस किसी भी, अगर हम बात करें फार्मर्स हैं, फार्मर्स की लाइफ में डिफरेंस कैसे आएगा ये डिपेंड करता है क्वालिटी ऑफ Land, Land की क्वालिटी क्या है, बहुत फर्टाइल है, इनफर्टाइल है, अनफर्टाइल है, हम्म, मतलब उपजाऊ ज़मीन है या फिर उपजाऊ नहीं है, बंजर है, Soil कैसी है, मिट्टी कैसी है। कभी-कभी मिट्टी कैसी होती है कि जैसे हम बात करें काली मिट्टी, पीली मिट्टी, लाल मिट्टी, है ना, तो वो मिट्टी की क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है, वो Soil की क्वालिटी पे डिपेंड करता है किस तरह की क्रॉप्स उस पर उगेंगी, किस तरह के पौधे उगेंगे उसके ऊपर। पानी की इरिगेशन के लिए इरिगेशन फैसिलिटीज़ प्रॉपर हैं कि नहीं, पानी है कि नहीं, पानी होगा तो क्रॉप्स अच्छे से उगेंगी, नहीं होगा तो क्रॉप्स नहीं उग पाएंगी। Natural Vegetation वहाँ का कैसा है, जो नेचुरल वहाँ की हवा है, नेचुरल पेड़ पौधे वो कैसे हैं वहाँ के। जैसे कहीं पे साल्ट ट्रीज उगते हैं और कहीं पे नहीं उगते, या फिर हम लोग बात करें टीक फॉरेस्ट की बात करें, कहीं पे होते हैं कहीं पे नहीं होते। ये पूरा डिपेंड करता है क्लाइमेटिक कंडीशंस कैसी हैं वहाँ की। एनिमल्स और या फिर यूजेस ऑफ टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी का किस तरह से इस्तेमाल किया गया है। कहीं कहीं पे आज भी ट्रेडिशनल फार्मिंग चलती है। ट्रेडिशनल फार्मिंग का मतलब होता है जब हम लोग बुल का इस्तेमाल करते हैं, उसको जो भी फार्मिंग करने के लिए बुल का इस्तेमाल होता है, और कहीं पे क्या होता है ट्रैक्टर का इस्तेमाल होता है। जब हम लोग डेवलप्ड स्टेट्स की या फिर डेवलप्ड नेशंस की जब हम लोग बात करें तो हमें क्या क्या पाते हैं, जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो टेक्नोलॉजी का बहुत इस्तेमाल करते हैं। और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने का जैसे हमने ट्रैक्टर का इस्तेमाल किया या फिर हम थ्रेशर का इस्तेमाल करते हैं। और जब भी हम लोग छोटे देशों की बात करें या फिर गरीब देश की बात करें या फिर डेवलपिंग नेशंस की बात करें या अंडर डेवलप्ड नेशंस की बात करें तो उसमें क्या हो, ट्रेडिशनल फार्मिंग ज़्यादा होती है। जैसे अगर इंडिया में हम बात करें तो हरियाणा पंजाब में कैसे चलता है, वो टेक्नोलॉजी का बहुत इस्तेमाल करते हैं। कम लोग होंगे, लेस नंबर ऑफ पीपल के साथ हम ज़्यादा Land को कल्टीवेट कर सकते हैं और उस पर ज़्यादा क्रॉप्स उगा सकते हैं एज़ कंपेयर टू अगर हम लोग छत्तीसगढ़ की बात करें। छत्तीसगढ़ में क्या है, मैनुअल लेबर ज़्यादा है, लोग मैनुअली ज़्यादा काम करते हैं, उनको टेक्नोलॉजी का उतनी उतनी अवेयरनेस नहीं है। अगर हम फार्मिंग की बात करें, फार्मिंग एक्टिविटी यहाँ पहले कैसे होती थी, अब तो काफ़ी चीज़ें चेंज हो गई हैं। पूरे साल में सिर्फ एक ही क्रॉप लेते थे, राइस, है ना। अब और अगर हम लोग दूसरी स्टेट्स की बात करें, हरियाणा पंजाब का नाम क्यों लिया, जस्ट because के ये यहाँ पे फर्स्ट ग्रीन रेवोल्यूशन यहाँ से शुरू हुआ था। यहाँ से फर्स्ट ग्रीन रेवोल्यूशन शुरू होने का एडवांटेज इनको बहुत मिला। इनके पास टेक्नोलॉजी पहले आई, यहाँ के फार्मर्स ज़्यादा अवेयर हैं, यहाँ के फार्मर्स के को ज़्यादा नॉलेज ज़्यादा है अगर हम फार्मिंग एक्टिविटीज़ की बात करें। अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें इन पर्टिकुलर या झारखंड की बात करें इन पर्टिकुलर, ये स्टेट लेट बनी है, इनका क्रिएशन लेट हुआ। अभी धीरे धीरे इनकी फार्मिंग एक्टिविटीज़ में भी काफ़ी चीज़ें चेंज हो गई हैं, इनको भी काफ़ी चीज़ें भी अगर हम सपोर्ट की बात करें तो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का सपोर्ट अभी आने आना शुरू हुआ है इनके पास भी। या फिर हम साइंटिस्ट की बात करें, साइंटिस्ट ने भी काफ़ी सपोर्ट करना शुरू किया है मिट्टी को पहचानने में, या फिर उनको ये बताने में कि कौन सी क्रॉप ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। इस या फिर हम गवर्नमेंट के सपोर्ट की बात करें तो वो भी अब धीरे धीरे बढ़ने लगा है अगर हम कंपेयर करेंगे इनिशियल स्टेजेस के साथ। इनिशियल स्टेजेस का मतलब होता है जब जब स्टेट नया नया बना था और अभी स्टेट को बने हुए इट्स लाइक 2000 से लेके 2020 20 इयर्स हो गए हैं, तो 20 इयर्स में काफ़ी कुछ चेंज देखने को मिला है। जब हम लोग Land की बात करते हैं, ये हम लोगों ने देख लिया, पॉपुलेशन बहुत ही अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अनइवनली कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है? 90% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन, जो भी पूरे पूरी पृथ्वी की, पूरे पूरी दुनिया की 90% ऑफ पॉपुलेशन है, ये सिर्फ 30% एरिया में रहती है। और बाकी रिमेनिंग 70% या तो वो स्पार्सली पॉपुलेटेड है, बहुत कम कम लोग रहते हैं, या फिर लोग रहते ही नहीं हैं। रीज़न बीइंग या तो डेजर्ट है वहाँ पे, या रहने लायक मौसम नहीं है, बहुत ज़्यादा गर्मी, बहुत ज़्यादा ठंड होती है। हम ग्लेशियर्स की बात करें ऊपर जम्मू कश्मीर में, अगर हम लद्दाख के रीजन की, लद्दाख के ऊपर की अगर हम बात करें, लेह लद्दाख में बहुत कम लोग रहते हैं। और अगर हम लोग वैलीज़ की बात करें और ऊपर काराकोरम के अगर पास की बात करें हम लोग, तो वो और भी ज़्यादा ठंडा है और बहुत ठंडा होने की वजह से वहाँ वो अनइनहेबिटेड प्लेसेस हैं। Land यूज़ कैसे होता है? एग्रीकल्चर के लिए, फॉरेस्ट्री के लिए, फॉरेस्ट मतलब जंगल उगाने के लिए, माइनिंग के लिए, कोल निकालना है, डायमंड्स निकालने हैं, गोल्ड निकालने हैं, उसकी माइनिंग करने के लिए, हाउसेस बनाने के लिए, घर बनाने के लिए, रोड, सड़कें, setting up of industries, industries लगाने के लिए। जिस भी रीज़न की वजह से अगर किसी ज़मीन का इस्तेमाल किया जाता है, that is known as land use, कि उस Land का इस्तेमाल कैसे हुआ।
Land को जनरली दो हिस्सों में, दो टाइप कह सकते हो, इस पे इसको डिवाइड किया गया है, प्राइवेट Land या कम्युनिटी Land. प्राइवेट Land मतलब किसी एक इंडिविजुअल की लैंड से हम बात करें, मिस्टर लाल की लैंड या फिर मिस्टर कुर्रे की लैंड, तो ये लैंड क्या है, ये प्राइवेट है, किसी एक व्यक्ति की है, व्यक्ति विशेष की है, वो जैसे चाहें उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जब हम लोग कम्युनिटी Land की बात करते हैं तो ये एक कम्युनिटी की है। जैसे हम बात करें एबीसी विलेज है, इस विलेज में ये ये जो लैंड है ये पूरी कम्युनिटी की लैंड है, ये किसी एक व्यक्ति की नहीं है। जो कम्युनिटी Land है ये कम्युनिटी के लिए ही इस्तेमाल होगी, मतलब वो पर्टिकुलर उस विलेज के लोगों के लिए ही इस्तेमाल होगी, या या उन, उन दो या तीन विलेजेस को मिलकर अगर किसी की लैंड है तो वो दो तीन विलेज मिलके ही उसको इस्तेमाल करेंगे। ये उस पर्टिकुलर उस ग्रुप ऑफ पीपल के लिए है। ये जो कम्युनिटी Land है वो जनरली किस लिए इस्तेमाल होती है, कॉमन यूज़ के लिए, जिसमें सब लोग अपना इस्तेमाल कर सकें। कलेक्शन ऑफ फॉडर, फॉडर मतलब चारा, गाय भैंस बकरी जो भी उसके पास कैटल होगा उसके चारे के लिए, फ्रूट्स नट्स मेडिसिनल हर्ब्स इनके लिए। अभी हम लोगों ने क्या देखा, नरवा गुरवा घुरवा बाड़ी। तो ये नरवा गुरवा घुरवा बाड़ी है, इसमें भी बहुत सारी कॉमन Land का इस्तेमाल किया गया है या कम्युनिटी Land का इस्तेमाल किया गया है। ये कम्युनिटी Land कैसे, जैसे हम जितने भी ये एनिमल हैं, है ना, एनिमल को सबको एक जगह इकट्ठा करके और यहाँ पे सारे एनिमल्स रहेंगे, जितने भी कैटल हैं वो सारे एक जगह रहेंगे, सब लोग मिलके पूरी कम्युनिटी मिलके इनको यहाँ फॉडर देगी, खाना देगी, चारा देगी और ये सब लोग मिलके ही इसकी केयर करेंगे। तो ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल हो सकता है अभी के लिए। ये छत्तीसगढ़ की स्कीम है, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट। वास्ट चेंजेस, अभी क्या हुआ विद टाइम जैसे डेवलपमेंट होता गया, जो Land यूज पैटर्न है, जो लैंड को यूज करने का जो पैटर्न है, जो तरीका है, वो चेंज होता चला गया। ये ये कल्चरल चेंज दिखाता है किसी भी सोसाइटी के अंदर। अब कल्चरल चेंज कैसे होता है, हम लोगों ने पहले भी देखा था कि जितना हम ट्रेवल करते हैं, जितना भी हम मूवमेंट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, जितना भी हम लोगों को नॉलेज या एक्सपोजर होता है चीज़ों का, तो उतना धीरे धीरे हम लोग अपने लाइफ स्टाइल में चेंजेस लेके आते हैं। लाइफ स्टाइल में जैसे चेंज आएगा तो ऑटोमेटिकली वो हमारे कल्चर में नज़र आएगी, वो सब चीज़ों, वो हमारे काम करने के तरीके या पैटर्न में नज़र आएंगी। और कल्चर की वजह से क्या हुआ, अगर हम इसमें देखें, इस पिक्चर की किसी अगर इस पिक्चर के माध्यम से अगर हम समझने की कोशिश करें तो हमें क्या दिखेगा, ये घर बहुत स्कैटर्ड थे और ये खेत थे, इधर पूरा फॉरेस्ट है। धीरे धीरे फॉरेस्ट खत्म हो गया, यहाँ आ गई इंडस्ट्रीज, और घर पहले कच्चे थे, ये पक्के घर बन गए। इसके बाद क्या हुआ, और ये और पेड़ कट गए, है ना, और ज़मीन का इस्तेमाल ज़्यादा होने लगा और पक्के घर हुए। एंड फाइनली पहले किसका, कैटल्स का इस्तेमाल होता था, एक जगह से दूसरी जगह जाने ले जाने में एनिमल्स का इस्तेमाल करते थे। जैसे हम लोग बुलोक कार्ट्स की बात करें या फिर हम लोग कैमल कार्ट की बात करें, इन सब का इस्तेमाल करते थे, हॉर्स का इस्तेमाल करते थे। और वे धीरे धीरे चेंज होकर चीज़ें कार्ट्स में आ गई, बसेस।
तो ये एकदम से पूरा सीन आपको चेंज होता हुआ नजर आएगा। और धीरे धीरे पॉपुलेशन बढ़ी, लोग शिफ्ट होने शुरू हुए और ग्रीनरी कम होती चलेगी। और अगर हम देखेंगे it is more of, this is concrete का जंगल, it is said concrete jungle. Concrete jungle का मतलब क्या होता है? This is a term which is use these days for urban areas. जो शहर होते हैं उनके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। जंगल क्या होते हैं? जंगल जहाँ पेड़ होते हैं, लेकिन जब हम शहरों में देखेंगे जितना बड़ा शहर होगा उतना ज़्यादा बहुत सारी बिल्डिंग्स होंगी। बिल्डिंग किससे बनती है? कंक्रीट से, सीमेंट से बनती हैं, तो इसलिए this is known as concrete jungle. तो ये हमने लैंड यूज पैटर्न देखा है कि धीरे धीरे वो चेंज होता चला जाता है विद टाइम। हमारा कल्चर भी चेंज होता जाता है, हमारी रिक्वायरमेंट भी चेंज हो जाती हैं, वो भी बदल जाती हैं। और रिक्वायरमेंट या फिर कल्चर चेंज होने से क्या क्या चेंजेस और नज़र आए, वो थे लैंड का डिग्रेडेशन, है ना। लैंड का डिग्रेडेशन मतलब यहाँ फर्टाइल लैंड थी, यहाँ आके वो इनफर्टाइल हो गई। लैंड स्लाइड्स बहुत होने लगे, बहुत सारे केसेस में आप पाएंगे कि बारिश हुई, बादल फट गया, लैंड स्लाइड हो गई। या फिर लैंड स्लाइड का मतलब होता है पूरी की पूरी ज़मीन का खिसक जाना। ज़मीन खिसक जाने से क्या होता है, घर या फिर जितनी भी जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर होगा वो सब वो पूरा पूरा स्क्वैश हो जाता है, पूरा वो अब पूरा ख़राब हो जाता है, वो एक्सप्लॉइट हो जाता है, बहुत सारे लोग मारे जाते हैं उसमें। Soil इरोजन मतलब Soil इरोजन मतलब जो भी Soil की जो ऊपर की फर्टाइल लेयर है वो धीरे धीरे कटती चली जाती है, हटती चली जाती है। डेजर्टिफिकेशन, डेजर्टिफिकेशन का मतलब होता है मरुस्थल बन जाना। जैसे ये बहुत फर्टाइल लैंड है और अगर ये फर्टाइल लैंड के अगर इसके अगर Soil इरोजन होगा तो ऊपर की जो फर्टाइल लेयर है ये चल ये बह जाएगी, तो यहाँ दोबारा क्रॉप नहीं उगेंगी। Then this is known as desertification. Conservation कैसे कर सकते हैं? ये हमने देखा पॉपुलेशन ग्रो करती गई तो डिमांड बढ़ती गई, डिमांड बढ़ने के साथ साथ धीरे धीरे Natural Resources का डिग्रेडेशन होता चला गया। अगर फॉरेस्ट गए तो धीरे धीरे वाइल्ड लाइफ भी ख़त्म होती चली गई, एक्सटिंक्शन हो, होती चली गई उनकी। अभी अफॉरेस्टेशन करने की ज़रूरत है, मतलब दोबारा से फॉरेस्ट लगाने की, बहुत सारे जंगल बनाने की ज़रूरत है। लैंड को रिक्लेमेशन करने की ज़रूरत है, लैंड को फिर से हमें रीजनरेट करने की ज़रूरत है। Regulated use of chemical pesticide, chemical pesticide का या तो रेगुलेटेड यूज़ होना चाहिए, मतलब बहुत ही नपी तुली क्वांटिटी में उसका इस्तेमाल होना चाहिए। और आइडियली अगर जहाँ ज़रूरत हो सके तो we are more majorly shifting to organic farming. Organic farming का मतलब होता है जहाँ हम लोग केमिकल्स का इस्तेमाल करने के बजाय नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, प्राकृतिक चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। Then this is known as natural farming, sorry organic farming. हाँ, नेचुरल फार्मिंग भी कहते हैं उसको। तो केमिकल पेस्टिसाइड का रेगुलेटेड या फिर no use, zero use. Fertilizers की जगह मैन्योर्स का इस्तेमाल। Check on over grazing, over grazing मतलब जब कैटल्स जाते हैं, जब पशु जाते हैं और वो जितने भी ग्रास लैंड्स हैं, जितने भी जहाँ जहाँ घास लगी है और पेड़ पौधे लगे, उनको सबको वो ग्रेज कर देते हैं, सबको खा जाते हैं वो। तो इससे भी डेजर्टिफिकेशन होती है। तो ये ओवर ग्रेजिंग को देखना है, ग्रेजिंग के लिए जाएँ, वो खाने के लिए जाएँ, लेकिन वो ओवर ना हो, मतलब वो इस इतनी क्वांटिटी में रहे कि जो फर्टाइल Soil है वो साथ में बहे ना बारिश की वजह से या फिर हवा की वजह से। तो ये सब कुछ कॉमन मेथड हो सकते हैं Land को कंजर्व करने के। अभी लैंडस्लाइड्स क्या हैं? Landslide the mass movement of rock, rock debris, debris मतलब आ, कुछ छोटे मोटे टुकड़े, है ना। अर्थ डाउन अ स्लोप, मतलब एक स्लोप है, एक पहाड़ है, पहाड़ की स्लोप से रॉक मतलब पत्थर, बड़े बड़े पत्थर, छोटे छोटे पत्थर और धरती का पूरी उसका खिसक जाना, this is known as landslide. They often take place in conjunction with earthquake. Earthquake जब आते हैं, फ्लड्स या फिर वोल्केनो के साथ साथ ही लैंडस्लाइड होता है, या क्लाउड बर्स्टिंग होती है तब भी लैंडस्लाइड होता है। क्लाउड बर्स्टिंग मतलब बादल का फट जाना। बादल का फट जाना अक्सर हम लोग रेनी सीजन में सुनते हैं कि जितने भी नॉर्थ एरियाज हैं, हिमाचल, उत्तराखंड, वहाँ पे ये अक्सर पाया जाता है, अक्सर सुनने में आता है। ये बहुत ही हैवॉक था, बहुत बड़ा इंसिडेंट, एक्सीडेंट हुआ था जब उत्तराखंड में अभी कुछ साल पहले जब एक बादल फटा था और लैंडस्लाइड होने होने की वजह से बहुत सारे लोग मारे गए थे उसमें। जब ये रॉक डेब्रीज या फिर जितना भी ये सामान जब जितनी भी जितना भी अर्थ का जो मूवमेंट होगा, जो जो धरती, मिट्टी, पत्थर, डेब्रीज जब नीचे आती हैं तो किसी भी रिवर का फ्लो को रोक, किसी भी रिवर के फ्लो को रोक देती हैं सब कुछ वजह कुछ समय के लिए, और फाइनली रिवर ब्लॉक हो जाती है। रिवर ब्लॉक होने की वजह से बाढ़ आ जाती है कुछ गाँव में, गांव या शहर जो भी नज़दीक होगा उसके, उस एरिया में बाढ़ आने की वजह से अगेन वो एक और डिज़ास्टर का रूप ले लेती है, एक और तबाही का रूप ले लेती है। उसमें बहुत सारी जान और माल का नुकसान होता है, बहुत सारे ह्यूमन एंड इकोनॉमिक लॉस होता है। डिज़ास्टर दो तरह के होते हैं, नेचुरल डिज़ास्टर और मैन मेड। मैन मेड में हम लोग बाद में पढ़ेंगे, जैसे भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी, एक प्लांट था और उस प्लांट में एक्सीडेंट हो गया था जिसकी वजह से बहुत सारे लोग मारे गए थे। नेचुरल होता है जैसे हम लोग बात करें फ्लड्स की या वोल्केनो, लैंडस्लाइड्स, या फिर हम फैमिन्स की बात करें, सूखा पड़ जाना, ये सब नेचुरल डिज़ास्टर में आते हैं। अब इनको रोकने के कुछ कुछ मैकेनिज्म होते हैं, कैसे होंगे लैंडस्लाइड के, लैंडस्लाइड के कुछ कुछ मैकेनिज्म क्या क्या हो सकते हैं। रिटेंशन वॉल, जहाँ भी हम लोगों ने कोई कनाल बनाया है या पानी को कहीं रोक के रखा है तो पहले एक रिटेंशन वॉल बना के और उस एक मतलब कंक्रीट की एक वॉल बना दे, सीमेंटेड वॉल बना दें, और सीमेंटेड वॉल के बाद फिर बहुत सारे पेड़ पौधे लगाए जाएं। हजार्ड मैपिंग होनी चाहिए, कहाँ कहाँ पे लैंडस्लाइड हो सकती है ये हमें पहले देख लेना चाहिए। इससे हम लोग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं इसे।
और कंस्ट्रक्शन ऑफ रिटेंशन वॉल, इसका भी ताकि स्लिप ना करे वहाँ से और चीज़ें, जब भी हम लोग कनाल बनाते हैं, है ना, या फिर हम रोड बनाते हैं, जब भी कोई इस तरह की चीज़ें बनती हैं तो जब भी इसका सपोर्ट हटेगा इस जगह का, तो इस सपोर्ट के लिए हमें यहाँ कंक्रीट की वॉल बनानी चाहिए, सीमेंटेड वॉल बनानी चाहिए, बहुत जो बहुत मजबूत हो और जब भी फ्लड, बारिश आए या फ्लड आए तो उससे वो टूटे ना, या फिर अपनी ज़मीन के ही प्रेशर से वो इधर ना गिरे। इंक्रीज इन वेजिटेशन कवर, पेड़ पौधे बहुत सारे लगाने चाहिए, वो भी एक बहुत अच्छा तरीका होता है कि जो पेड़ हैं, ट्रीज हैं, वो ट्री अपने रूट्स से सारी, जैसे ये ट्री है और ट्री की रूट्स हैं, ये रूट्स पूरी Soil को पकड़ के रखते हैं, अरेस्ट कर लेते हैं Soil को। ये Soil अरेस्ट होने की वजह से देन फाइनली अगेन वो लैंडस्लाइड नहीं होती या फिर Soil इरोजन नहीं होता उससे। Surface drainage control works are implemented to control the movement of landslide. मतलब ड्रेनेज प्रॉपर होना चाहिए, कहीं पे पानी रुके ना, और रुकेगा तो वो उसको ज़मीन को काट के ले जाएगा, साथ में अपने साथ कुछ हिस्से को ले जाएगा। अब Soil क्या है? Soil is a thin layer of grainy substance. Grainy substance मतलब हम देखते हैं बहुत छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स होते हैं Soil में, covering the surface of the earth called soil, वो Soil होती है। मतलब grainy substance covering the surface of earth is known as soil. It is closely linked to land, land से बहुत क्लोजली लिंक्ड है। देखा ही हम लोगों ने इसको प्रैक्टिकली। Land फॉर्म्स डिटरमाइन, अब जो Land फॉर्म्स किस तरह के Land फॉर्म्स होंगे, प्लेन एरिया है, हिली एरिया है, डेजर्ट है, ये हमारे Soil की क्वालिटी को या उसकी टाइप को डिटरमाइन करता है, बताता है वो कैसा होगा। Soil ऑर्गेनिक मैटर से मिल बन, मिल के बन, बनती है, मिनरल से बनती है, टूटी हुई रॉक से बनती है, इन सब के मिक्सचर। ऑर्गेनिक मैटर क्या होता है? ऑर्गेनिक मैटर इज इंसेक्ट्स, या फिर हम लोग बोले एनिमल्स, प्लांट्स, इन सब का वेस्ट और इन सब का dead plants, dead animals, dead insects, ये सब मिल के क्या बनते हैं? ऑर्गेनिक मैटर। मतलब जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, लिविंग ऑर्गेनिज्म में दोनों आ जाते हैं, प्लांट्स भी और एनिमल्स भी, इनके डेड रिमेन्स या फिर इनका वेस्ट, ये सब कुछ ऑर्गेनिक मैटर में आता है। ऑर्गेनिक मैटर प्लस मिनरल्स या फिर टूटी हुई रॉक्स। अब वेदरिंग क्या होती है? The breaking up and decay of exposed rocks. Expose rocks क्यों कहा गया है इसको? जब भी हम रॉक की बात करते हैं, रॉक जब भी हवा चलेगी, बारिश होगी, हम्म, या फिर हम समुद्र की लहरों की बात करें, वेव्स की बात करें, तो इससे जब ये आपस में आके टकराएंगी तो इन सबसे क्या होगा, धीरे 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 करके ये इसकी एक एक लेयर करके ये उतरती चली जाती है, तो ये टूटते चला जाता है। जब ये टूटेगा तो क्या होगा, इसकी शेप चेंज, अभी ये पहले ये इस शेप की थी, बाद में ये समवट इस शेप का हो जाएगा, फिर ये या हो सकता है वो इस शेप का हो जाए या बीच में से छेद हो जाए, हम्म, और या फिर वो इस शेप का हो जाए, वो अलग अलग शेप होती चली जाएगी, ये टूटता चला जाएगा इसका कुछ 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 हिस्सा। तो this is known as weathering. By कि, किस किस से? टेम्परेचर की वजह से एकदम सर्दी हुई गर्मी हुई सर्दी गर्मी, तो धीरे धीरे ये रॉक है ये टूटनी शुरू हो जाती है। फ्रॉस्ट एक्शन, फ्रॉस्ट मतलब पानी आया, पानी गिरा, बारिश आई, सर्दी हुई तो ये जितना भी जगह खाली थी यहाँ पे वो वो जो पानी था वो बर्फ बन के जम गया। जब पानी की क्वालिटी कैसे होती है, जब वो Water है तो वो अगर से वो एक्स जगह लेता है, लेकिन जब वो जब वो आइस बनेगा तो वो एक्सपेंड करेगा इसको। जब वो एक्सपेंड होगा अगली बार फिर जब गर्मी आई तो वो फिर से वो लिक्विड बन गया, फिर वो फ्रॉस्ट आइस बन गया, फिर लिक्विड, फिर आइस, ऐसा करते करते धीरे धीरे वो रॉक को तोड़ देता है। प्लांट्स, एनिमल्स, मैन, अगर कोई यहाँ पे पौधा उग गया तो वो भी धीरे धीरे तोड़ना शुरू कर देता है इसको। मैन तो खैर जब हम इंसान की बात करें तो वो सड़कें बनाने के लिए, घर बनाने के लिए या खेत फॉर एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ के लिए वो उसको तोड़ देते हैं उसको। This is known as weathering. It takes hundreds of years, बहुत सारा समय लगता है, हज़ारों साल लग जाते हैं Soil की सिर्फ वन सेंटीमीटर Soil बनाने के लिए। फैक्टर्स कौन कौन से होते हैं Soil फॉर्मेशन में? Soil फॉर्मेशन में नेचर ऑफ पेरेंट रॉक, जो रॉक जो टूट के बनी है उसका नेचर कैसा था, किस टाइप की थी वो, और क्लाइमेटिक फैक्टर्स क्या हैं, मतलब वहाँ का मौसम कैसा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है Soil की फॉर्मेशन में। अदर टोपोग्राफी कैसी है, ऑर्गेनिक मटेरियल का रोल क्या था, कितना टाइम लगा है उस Soil को फॉर्म फॉर्म होने में, बनने में, ये सारे फैक्टर्स होते हैं। इसको पिक्टोग्राफिक फॉर्मेट में दिखाया है यहाँ, इसको हम लोग देख सकते हैं। कितनी तरह की Soil अपने यहाँ पाई जाती हैं? Alluvial soil, black, red, laterite, desertic and mountain soil. इसको हम लोग बाद में और डिटेल में पढ़ेंगे दूसरी यूनिट्स में। जब हम Soil इरोजन और डिप्लीशन, ये मेजर थ्रेट होते हैं Soil के डिप्लीट होने में, Soil के कटने में या उसे ख़त्म होने में। इसके लिए बहुत ह्यूमन और नेचुरल दोनों दोनों ही फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं। अब कंजर्वेशन कैसे हो सकती है इसकी? मल्चिंग। मल्चिंग क्या होती है? जैसे ये Land है, इस Land के ऊपर हम लोग स्ट्रॉ डाल देते हैं। स्ट्रॉ क्या होता है? जैसे बचा हुआ ये प्लांट था, वीट प्लांट था, तो वीट प्लांट में वीट की जो वीट तुम लोगों ने निकाल लिया अलग से, जितना बचा हुआ ये सारी स्ट्रॉ है, ये स्ट्राई डाल स्ट्रॉ डाल दी ऊपर। प्लांट वेस्ट बेसिकली इसको हम लोग कह सकते हैं। ये वीट का भी होता है, राइस का भी होता है, जवार, तो ये जितनी भी स्ट्रॉ है ये डाल दी। इससे क्या होगा, हवा और पानी नुकसान नहीं कर पाएंगी Soil को। कॉन्टूर बैरियर्स, कॉन्टूर बैरियर्स क्या होते हैं? स्टोन, ग्रास Soil are use to build barriers on the along the contours. ये रहा कॉन्टूर। यहाँ हम लोगों ने क्या किया, ये बहुत सारी चीज़ें डाल दी, हम्म, दिए स्टोन डाल दिए, ग्रास डाल दी, तो इससे क्या हुआ, हम लोगों ने बैरियर्स बना दिए ताकि जब भी हम्म, पानी आए तो यहाँ के पानी कलेक्ट हो जाए और इस पानी का इरिगेशन के लिए इस्तेमाल कर सके और ये Soil को साथ में लेके ना बह सके। ट्रेंचेस बना दिए, ऐसे खाई बना दी, ट्रेंचेस बनाए in front of barriers to collect water. ये बैरियर है तो इसके नीचे हम लोगों ने क्या किया, ट्रेंच बनाया, एक खाई बना दी ताकि जितना भी पानी होगा बारिश का पानी वो यहाँ आके कलेक्ट हो जाए और इस पानी को हम लोग इरिगेशन एक्टिविटीज़ के लिए इस्तेमाल कर सकें। इरिगेशन मतलब खेत में पानी देना, खेत में क्रॉप लगाएंगे तो पानी देने के लिए हमें पानी चाहिए, तो this is known as irrigation. Rock dams, dams बना देते हैं, है ना। डैम से भी क्या होगा, एक पानी इकट्ठा होगा एक जगह पे और उसका फिर Soil का लॉस नहीं होगा, सब वो एक ही जगह जाके पानी इकट्ठा हो जाएगा और उसको पानी का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। Terrace farming, this is terrace farming. ये अक्सर आपने देखा होगा हिली एरिया में ये स्टेप बाय स्टेप ये स्टेप्स बना दी जाती हैं और स्टेप के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, फार्मिंग करते हैं। This is terrace farming. Intercropping मतलब एक क्रॉप देन दूसरी क्रॉप, देन एक क्रॉप देन दूसरी क्रॉप, अलग अलग सीजन में इस्तेमाल करते हैं। जैसे इस सीजन में हम लोगों ने हम्म, एक ये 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 क्रॉप का इस्तेमाल कर लिया और जैसे इस, इसको हम लोग इसका कल्टीवेशन होगा, इसकी हार्वेस्टिंग करेंगे, इसको काटेंगे हम लोग, तो पैरेलली ये वाली क्रॉप चलती रहेगी ताकि ये धीरे धीरे उगती रहेगी। इसके उगने से क्या होगा, ये Soil का इरोजन नहीं होगा। Next is contour ploughing. Hmm contour ploughing हम लोगों ने देखा अभी, ploughing parallel to the contours, है ना, जो हिल की स्लोप है, जो हम लोगों ने जो बैरियर्स बनाए हैं, इसके पैरेलली हम लोग प्लोइंग करेंगे, मतलब उसको खेत को कल्टीवेट करेंगे वहाँ पे। और ये ये जो कॉन्टूर होंगे, जो बैरियर्स होंगे, ये नेचुरल बैरियर का इस्तेमाल करेंगे, इस्तेमाल होगा इनका, ताकि पानी स्लोप के नीचे ना जाए। शेल्टर बेल्ट्स, शेल्टर बेल्ट्स ये हैं, है ना, in the coastal और ड्राई रीजन, जो भी सी कोस्ट के पास, समुद्र के किनारे या फिर ड्राई रीजन जहाँ पे बारिश कम होती हो, या ट्री की ट्रीज, पेड़ों की एक पेड़ रो में, लाइन में लगा दिए जाते हैं ताकि जो विंड मूवमेंट, हवा के मूवमेंट से Soil को जो कवर है वो ना साथ में, मतलब जो Soil है वो Soil कवर कहीं पे डिस्टर्ब ना हो, वो Soil साथ में इरोड ना हो विंड की वजह से, हवा की वजह से। ये एक एक्टिविटी की गई है, एक ट्रे में Soil रख दी गई है और ये प्लेन Soil है, इसमें कुछ प्लांट्स लगा दिए। जब इसमें हम लोग पानी डालेंगे तो यहाँ एक कोने में छेद दोनों में किया है, जिसमें प्लांट्स लगे हैं यहाँ से कम मिट्टी जाएगी जार में, और जिसमें प्लांट्स नहीं लगे हैं इसमें ज़्यादा मिट्टी जाएगी। Water का के बारे में हम काफ़ी कुछ वैसे पढ़ चुके हैं, है ना। पानी बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ वन परसेंट Water ही है जो अर्थ पे, जिसको हम लोग only one percent of water is fresh water है जो अवेलेबल है ह्यूमन यूज़ के लिए, बाकी सारा सॉल्टी Water है। और ये वन परसेंट भी बहुत सारी बहुत सारे रिसोर्सेज से हमें मिलता है, जैसे Surface water in rivers, lakes, water vapour in atmosphere, glaciers में या फिर ग्राउंड Water में, तो ये ये पूरा पानी मिलके वो वन परसेंट पानी मिलता है। अभी कंजम्पशन की जब हम लोग बात करते हैं, Water की कंजम्पशन क्यों बढ़ गई? Water कंजम्पशन इसलिए बढ़ गई तो इंडस्ट्रीज बहुत सारी आ गई हैं पहले के कंपैरेटिवली। इंडस्ट्री मतलब बहुत सारी फैक्ट्रीज या फिर हम बात करें तो जहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें मैन्युफैक्चर होती हैं। इसमें टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है ये बिगेस्ट कल्प्रिट इसको माना जाता है। जो कपड़े की जो इंडस्ट्री है ये सबसे ज़्यादा पानी कंज्यूम करती है। पानी कंजम्पशन क्यों हुआ? इंडस्ट्रीज़ की वजह से। पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई है तो इसलिए डिमांड बढ़ गई है पॉपुलेशन की वजह से। और अनदर रीज़न है इसका आ, पानी वेस्ट बहुत होने लगा है कंपैरेटिवली पहले के। पहले के लोग बहुत सोच समझ के पानी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम पानी बहुत वेस्ट करते हैं। अवेयरनेस नहीं है या हम बोलेंगे इग्नोरेंस ज़्यादा है। नेक्स्ट is जो पॉपुलेशन है ये कॉन्सेंट्रेटेड पॉपुलेशन है। कॉन्सेंट्रेटेड पॉपुलेशन का मतलब है किसी किसी जगह में जाकर कॉन्सेंट्रेट हो गई है वो। जैसे हम लोग बात करें, ये पूरा इंडिया है, इस पूरे इंडिया में सिर्फ यहीं ज़्यादा पॉपुलेशन है, यहाँ फिर स्पार्सली पॉपुलेटेड है, या फिर यहीं ज़्यादा पॉपुलेशन है, यहाँ सिर्फ वो अगेन स्पार्सली पॉपुलेटेड है। इस तरह से चेन्नई का एग्जाम्पल ले हम लोग तो चेन्नई में पानी ग्राउंड Water बिल्कुल ख़त्म हो गया और लोगों में बहुत परेशानी है, लोग बहुत परेशान हैं पानी की वजह से। अगेन ये पानी ख़त्म क्यों हुआ? क्योंकि अगेन पॉपुलेशन का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा हाई था, पानी का वेस्टेज बहुत हुआ, लोगों ने रीस्टोर नहीं किया पानी को, है ना। रीस्टोर करने का तरीका क्या होता है? हम लोग रेन Water हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। रेन Water हार्वेस्टिंग होती है, जो भी रेन का Water है इसको हम लोग किस तरह से इकट्ठा करके ज़मीन में इसको पहुंचा दे फिर से। अभी जितने बड़े शहर हैं वो सारे के सारे कंक्रीटाइज हो गए हैं। कंक्रीटाइज होने का मतलब है उनमें वो पूरा का पूरा कंक्रीट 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 है, पूरे पक्के हो गए हैं हर जगह से। पक्के होने की वजह से क्या हुआ, पानी का सीपेज नहीं होता है Soil में। सीपेज ना होने से ग्राउंड Water धीरे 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 डिप्लीट होता चला जाता है और फाइनली Water क्राइसिस आता है। Water can neither be added, ना पानी को हम लोग ऐड कर सकते हैं ना सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं धरती से, वो जितना है उतना ही है, है ना, बस। लेकिन हमारे लिए वो धीरे धीरे उसकी फॉर्म चेंज हो जाती है। अभी वो यूजेबल फॉर्मेट में है, मतलब पोर्टेबल है, पी सकते हैं उसको, फिर वो पोर्टेबल नहीं रहेगा। मतलब जितना पानी हम लोग वेस्ट करेंगे वो सारा का सारा समुद्र में चला जाएगा, सी लेवल बढ़ जाएगा, सी लेवल बढ़ने से जो Land एरिया है वो कम हो जाएगा, पहला नुकसान। दूसरा है कि सी Water को हम लोग पीने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते या फिर और ह्यूमन यूज़ के लिए, कपड़े धोने के लिए, बर्तन साफ करने के लिए उसको नहीं इस्तेमाल कर सकते, नहाने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो फाइनली Water क्राइसिस आ जाएगा और जो धीरे धीरे देखने को भी मिल रहा है। Now water cycle, water cycle में इवेपोरेशन, पानी जब भाप बन के उड़ता है, प्रेसिपिटेशन जब बारिश आती है, रन ऑफ इज जब वो पहाड़ से उतर के नीचे जाता है, नदियों से निकलता हुआ समुद्र में चला जाता है। तो दिस इज water cycle, ये हम लोगों ने देख लिया है। हम्म, Amreli city of Saurashtra region, Saurashtra कहाँ है ये हम लोग अपनी उसमें देखेंगे एटलस में। हम्म, Amreli city of Saurashtra region with the population of 1.25 lakh is completely dependent on purchasing water from nearby talukas. मतलब अगेन हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने ये देखा कि Water क्राइसिस किसी किसी जगह में कैसे हो गया है अभी से, मतलब ऐसा नहीं है कि वो बाद में होगा कभी, है ना, ये ऑलरेडी हो गया है। Water crisis, we can see water crisis in India. Example हम लोगों ने चेन्नई का देखा था, है ना, चेन्नई के बाद हम लोगों ने ये देखा सौराष्ट्र का। Countries located in climatic zones are more susceptible to drought face and face great problems of water, uh, scarcity. Water scarcity यहाँ ज़्यादा होती है, Water शॉर्टेज ज़्यादा होती है, इससे again thus water shortage may be consequence of variation in seasonal और एनुअल प्रेसिपिटेशन। सी अभी सीज़न पूरे चेंज हो गए हैं ना, सीज़न कैसे चेंज हो गए हैं, हम्म, बारिश के टाइम में बारिश नहीं होती है ना, सर्दी में बारिश हो जाती है, हम्म, या फिर हम बोलें कि बारिश पहले जितनी होती थी अब उतनी नहीं होती, जितनी सफिशिएंट क्वांटिटी में उसको होना चाहिए उतनी सफिशिएंट क्वांटिटी में बारिश अब नहीं होती, तो उससे अगेन Water क्राइसिस है। जैसे हम लोग बात करें, क्या बात, जैसे हम लोग, अ, चेन्नई की बात करें तो चेन्नई में जब, जब, अ, ड्रे-, प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं है, प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं होने की वजह से क्या हुआ, जो Water लोग, ये मुंबई है, मुंबई में भी ऐसा ही है, प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं होने की वजह से पानी पूरा पूरा लॉक, जैसे रेनी, रेनी सीजन आता है, जब भी रेन होती है, रेन आते ही पूरा पानी लॉक होना शुरू हो जाता है और, अ, फिर फ्लड सिचुएशंस आती हैं, और जैसे ही फ्लड सिचुएशन वो से वो लोग उभरते हैं देन अगेन Water क्राइसिस आता है। सेम चीज़ हम लोग सौराष्ट्र में पाएंगे। सौराष्ट्र में Water मतलब, अ, फ्लड सिचुएशन तो नहीं, लेकिन Water क्राइसिस अमरेली में पाया जाता है। ये कहाँ पे है, ये इसको मैप में देखेंगे हम लोग, लोकेट करेंगे ताकि हमें याद रहे। चेन्नई और मुंबई को भी मैप में देखेंगे, उसको वहाँ पे हम लोग लोकेट करेंगे। अभी Water पोल्यूशन की जब हम लोग बात करते हैं, Water पोल्यूशन कैसे होता है, जो पानी हम लोग वेस्ट करते हैं, जैसे हैंड वॉश करना है, हैंड, हैंड वॉश करते हुए हम लोग बहुत सारा पानी वेस्ट करते हैं, साबुन लगा रहे हैं फिर भी टैप चल रहा है, ब्रश कर रहे हैं फिर भी टैप चल रहा है, तो पानी वेस्ट होता है, वो हमें नहीं करना चाहिए। हम्म, जब हम लोग शावर से नहाते हैं तो शावर से नहाते हुए बहुत सारा पानी वेस्ट होता है। जब हम लोग कार वॉश करते हैं, कार वॉश हम लोग पाइप से करते हैं, आ, पानी बकेट और मग से नहीं करते, तो उसमें बहुत सारा पानी वेस्ट होता है।
या फिर डिस्चार्ज ऑफ अनट्रीटेड और partially treated sewage. Industrial industrial waste जितना भी है वो हम लोग सीधा डायरेक्टली बिना उसको ट्रीट किए, बिना प्योरीफाई, बिना उसको आ, उसके जो हार्मफुल केमिकल्स हैं उनको निकाले, डायरेक्टली उसको रिवर में ड्रेन कर देते हैं। डायरेक्टली रिवर में ड्रेन करने से क्या है, अगेन Water पोल्यूशन होता है। जितनी भी एक्वा लाइफ है, पानी के अंदर जितनी भी लाइफ है, फिश हैं, टर्टल्स हैं, टॉर्टोइज हैं, ये सब लोग धीरे धीरे अफेक्ट होते हैं और उनकी जो लाइफ है वो डेंजर में आ जाती है, वो धीरे धीरे वो एक्सटिंक्ट हो जाते हैं। एग्रीकल्चरल केमिकल्स, एग्रीकल्चर केमिकल जैसे डीडीटी, डीडीटी की वजह से भी बहुत सारे बहुत सारे प्लांट्स, एनिमल्स और बर्ड्स को नुकसान हुआ था, अभी भी हो ही रहा है, है ना। Industrial effluents of water bodies, है ना, ये मेजर कंटेमिनेंट्स हैं। इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट, इंडस्ट्री का जितना भी वेस्ट है। सीवेज, सीवेज का मतलब होता है जो जो हमारे जो सीवर का पानी है, जो ह्यूमन एक्सक्रीटा है, ह्यूमन वेस्ट है, उसको भी बिना ट्रीट किए रिवर्स में फ्लो कर दिया जाता है, जिससे पानी पोल्यूट हो जाता है। फॉरेस्ट और अदर वेजिटेशन, जो फॉरेस्ट हैं या फिर प्लांट्स हैं, ये क्या करते हैं, धीरे धीरे सरफेस रन ऑफ को रोकते हैं। सरफेस रन ऑफ मतलब जितनी भी ये फर्टाइल Soil है इसके बह जाने को रोकते हैं। And replenish underground water, underground water को रिप्लेनिश करते हैं, मतलब उसको रीस्टोर करते हैं। जब भी यहाँ बारिश होगी, बारिश होने से क्या होगा, ये पानी या फिर ये अभी ये स्प्रिंकलर कर रहे हैं, स्प्रिंकलर इरिगेशन, जितना भी पानी आ रहा है ये सारा पानी क्या होगा, धीरे धीरे सीप होके सीपेज से नीचे जाएगा अंडरग्राउंड Water में, अंडरग्राउंड Water का लेवल बढ़ाएगा। स्प्रिंकलर इरिगेशन, ये है स्प्रिंकलर, ये मतलब सिर्फ ऊपर ऊपर से स्प्रिंकल होगा। ड्रिप इरिगेशन क्या होता है, जैसे ये प्लांट है तो प्लांट की जड़ के पास पास, जैसे ये प्लांट यहाँ से होगा तो यहाँ पे एक पाइप लगा दी जाती है और जहाँ जहाँ प्लांट होगा वहाँ वहाँ एक एक drop by drop by drop वो पानी जाता रहता है। इसको ट्रिकल इरिगेशन भी कहते हैं। हमें पानी को स्टोर करना चाहिए रेन Water हार्वेस्टिंग से, ताकि हम पानी को फ्यूचर यूज़ के लिए इस्तेमाल कर सकें। बायोस्फीयर इकोसिस्टम हम लोगों ने पढ़ लिया है। हम लोगों ने पहले क्या देखा था, बायोस्फीयर क्या है, हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर और एटमॉस्फेयर, जहाँ तीनों मिलते हैं, जहाँ प्लांट्स और एनिमल सर्वाइव कर सकते हैं, this is known as biosphere. जब हम लोग इकोसिस्टम की बात कर सकते हैं, in biosphere living beings are inter related and interdependent on each other survival. मतलब ह्यूमन प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट हैं और एनिमल प्लांट्स और ह्यूमन पे डिपेंडेंट है, ह्यूमन है ये एनिमल्स पे भी डिपेंडेंट है और प्लांट पे भी डिपेंडेंट है, तो ये तीनों आपस में इंटरडिपेंडेंट हैं। ये जो पूरा लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम है इसको इकोसिस्टम कहा जाता है। इसको डिटेल में हम लोगों ने पिछली क्लास में पढ़ा था। Vegetation and wildlife are valuable resources, बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। क्यों इंपॉर्टेंट है कि अगर प्लांट्स नहीं होंगे तो हम सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, हमें खाना नहीं मिलेगा, और एनिमल्स नहीं होंगे तो फूड चेन डिस्टर्ब होगी और फूड चेन डिस्टर्ब होने से फाइनली पूरा इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा। प्लांट्स हमें ऑक्सीजन देते हैं और Soil को प्रोटेक्ट करते हैं। Fruits, nuts, latex, oil, gum. Latex is rubber जिससे टायर बनता है, और भी बहुत सारे यूज़ हैं। टर्पेंटिन ऑयल इज तारपीन का तेल। तारपीन का तेल, तारपिन, तारपीन, तारपीन का तेल क्या होता है, ये जो हम लोग सिलाई मशीन में इस्तेमाल करते हैं, this is turpentine oil. Gum, gum is गोंद, इसको खाने के में भी इस्तेमाल करते हैं और, और भी बहुत सारे मेडिसिनल यूज में भी होता है। मेडिसिनल प्लांट्स लाइक बेसिल, तुलसी पत्ता, या फिर हम आ, बात करें एलोवेरा, ये सब मेडिसिनल प्लांट्स में आते हैं। हनी बी की बहुत इंपॉर्टेंस है। हनी बी किस किस में काम आती है? हनी बी पॉलिनेशन करती है। पॉलिनेशन मतलब इस फ्लावर से पॉलिन्स लेके इस फ्लावर में डालती है, तो ये धीरे धीरे इनके जो प्लांट की पॉपुलेशन है, नंबर है, क्वांटिटी ऑफ प्लांट्स बढ़ जाते हैं। बर्ड्स इंसेक्ट्स पे फीड करते हैं, वो finally birds feed on insects, insects को खाते हैं birds and act as decomposers as well, है ना। डिकम्पोजर मतलब जितने भी जो डेड प्लांट्स है उसको भी खाते हैं। वल्चर क्या करते हैं? वल्चर डेड एनिमल्स को खाते हैं, डेड प्लांट्स, डेड चीज़ों को भी खाते हैं। ये एक्चुअली ये इकोसिस्टम में बैलेंस दिखाया गया है, कौन एक दूसरे, हम लोग, हम सब एक दूसरे ऊपर किस तरह से डिपेंडेंट हैं और किस तरह से पूरा इकोसिस्टम मूव करता है, ये सर्वाइव करता है। यहाँ natural the growth of vegetation depends primarily on temperature and moisture. Temperature कैसा है उस जगह का, उस Geography, ज्योग्राफिकल एरिया का, और मॉइस्चर कितना है, नमी कितनी है उसमें, बारिश कितनी होती है, इसके ऊपर डिपेंड करता है पूरा वेजिटेशन। जो मेजर वेजिटेशन टाइप है ये है फॉरेस्ट, जंगल, ग्रासलैंड्स, स्क्रब्स एंड टुंड्रा, है ना। ये अलग अलग तरह के Natural Vegetation है। जब हम लोग वेजिटेशन की बात करते हैं, फॉरेस्ट जंगल, ग्रासलैंड मतलब घास के मैदान, स्क्रब्स, स्क्रब्स का मतलब होता है जहाँ पे कांटेदार चीज़ें हैं, कांटेदार मतलब कैक्टस जैसी प्रजाति के जितने भी प्लांट्स होते हैं, these are known as scrubs. ये ये पूरा डिपेंड करता है कि टेम्परेचर कैसा है और मॉइस्चर कैसा है, वहाँ का मॉइस्चर कितना है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो क्या होगा, टेम्परेचर ज़्यादा, अगर टेम्परेचर ज़्यादा हुआ और मॉइस्चर कम हुआ, मतलब रेनफॉल कम हुई, तो क्या होगा, ये डेजर्ट टाइप की जगह पे होगी। डेजर्ट टाइप की जगह होगी तो क्या होगा, वहाँ पे थॉर्नी जितने भी प्लांट्स होंगे ये रहेंगे। थॉर्नी प्लांट्स में क्या होता है, लीफ कम होते हैं और लीफ नहीं होने की वजह से जो भी जो Water वेपर है उनका वो रिलीज नहीं होते, प्लांट के अंदर से पानी रिलीज नहीं होता है। वो, वो जो थॉर्न्स हैं ये जो कि इनका सरफेस एरिया कम होता है इसलिए पानी ना के बराबर इवेपोरेट होता है उनके अंदर से, और they can easily store water in their bodies, इसलिए प्लांट सर्वाइव कर जाते हैं। अगर जहाँ टेम्परेचर मॉडरेट होगा और रेनफॉल भी ज़्यादा होगी, मतलब मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा होगा, तो उससे क्या होगा, जो प्लांट्स होंगे वो लंबे होंगे, लॉन्ग होंगे, मतलब टॉल होंगे प्लांट्स। हम्म, जहाँ अगर ये पूरा मॉइस्चर का अगर हम बात करें, जहाँ रेनफॉल कम होती है, है ना, टेम्परेचर ज़्यादा हुआ लेकिन रेनफॉल कम हुई, रेनफॉल कम होने से क्या हुआ, जो ट्रीज़ की जो हाइट है ये कम होगी, है ना। ट्री ये हम बात करें कि टेम्परेचर भी मॉडरेट है और जो रेनफॉल है ये भी अच्छी क्वांटिटी में होती है, तो जो प्लांट्स हैं वो टॉल होंगे। और जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होगा या फिर टेम्परेचर एडिक्वेट नहीं है, बहुत ठंडा है, बहुत गर्म है और रेनफॉल कम है, तो वो जो प्लांट ट्रीज होंगे ये स्टंटेड होंगे, मतलब छोटी हाइट के होंगे ये। As the amount of moisture decrease, जैसे ही मॉइस्चर का जो अमाउंट है डिक्रीज होता जाएगा तो साइज ऑफ ट्रीज ये भी डिक्रीज होगा, उनकी डेंसिटी भी रिड्यूस हो जाएगी। डेंसिटी मतलब जो अगर बहुत सारा रेनफॉल होगी तो बहुत बहुत गहरे गहरे जंगल होंगे, गहरे जंगल मतलब ढेर सारे ट्रीज होंगे उसमें। अगर मॉइस्चर कम होगा तो ट्री कम होंगे, मतलब वो डेंसिटी कम होगी उनकी, उनकी गहराई कम होगी, स्टंटेड छोटे ट्रीज होंगे। ड्राई एरियाज में थॉर्नी थॉर्नी स्क्रब्स होंगे, कांटेदार स्क्रब होंगे। और ऐसे जो प्लांट्स होते हैं इनकी जो रूट्स हैं ये बहुत गहरी होती हैं ताकि वो ग्राउंड Water को सक कर सकें, उसका इस्तेमाल कर सकें। वैक्सी सरफेस होता है उनके आ, उनके लीव्स का, ताकि लॉस ऑफ मॉइस्चर को वो रिड्यूस कर सकें, ट्रांसपीरेशन को रिड्यूस कर सकें। ट्रांसपीरेशन मतलब Water वेपर का हवा में जाना, एटमॉस्फेयर में इवेपोरेट हो जाना। टुंड्रा वेजि, टुंड्रा वेजिटेशन ये कोल्ड पोलर रीजन्स में होती है, बहुत ठंडे प्रदेशों में होती है। इसमें सिर्फ मॉसेज एंड लाइकेंस होती हैं, इसके अलावा लाइकेंस और मॉसेज के अलावा बहुत बहुत सारी चीज़ें नहीं पाई जाती। ये छोटे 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 हम बात करें तो ये ग्रास जितने ही होते हैं, बहुत ज़्यादा बहुत डेंसिटी में नहीं होते और ये बहुत बहुत इकोनॉमिकल वैल्यू के नहीं होते ये। Forest are broadly classified evergreen and deciduous. Evergreen जो साल में बारह महीने हरे ही रहते हैं, मतलब उसमें मिक्स तरह की वेजिटेशन होती है, वो पत्ते एक साथ नहीं शेड करते अपने। लेकिन डेसिडुअस में जो पत्ते हैं, जो सारे ट्रीज एक साथ शेड कर देंगे और एक साथ उसमें नए पत्ते आएंगे, तो वो हमें दिख, दिखाई देता है कि अभी पतझड़ आ गया या फिर अभी स्प्रिंग सीजन आ गया, वो हमें नज़र आता है। एवरग्रीन में वो हमेशा हरे ही हरे नज़र आते हैं। एवरग्रीन का बेस्ट एग्जाम्पल है अंडमान अंडमान फॉरेस्ट, या फिर छत्तीसगढ़ में भी ढेर सारे एवरग्रीन फॉरेस्ट हैं। Evergreen forest do not shed their leaves. Deciduous एक एक ही टाइम पे शेड करते हैं।
और इनको फर्दर ट्रॉपिकल और टेम्परेट भी कहा गया है। ट्रॉपिकल और टेम्परेट कैसे? जो ट्रॉपिकल रीजन्स में है, जो अर्थ के ट्रॉपिकल रीजन में है वो ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल फॉरेस्ट हैं और जो टेम्परेट रीजन में है वो टेम्परेट फॉरेस्ट हैं। इसको हम लोगों ने क्लास सेवन में बहुत डिटेल में पढ़ा है, तो वहाँ से हम लोग इसको देख सकते हैं। ये ट्रॉपिकल और टेम्परेट किस पे डिपेंड करता है? ये अर्थ के रीजन पे डिपेंड करता है कि आप किस रीजन से बिलोंग करते हैं। Changes in climate and human interference. अभी टेम्परेचर क्यों चेंज हो गया, क्लाइमेट क्यों चेंज हो गया है? क्लाइमेट चेंज होने का बेसिक रीज़न है पोल्यूशन। पोल्यूशन की वजह से गर्मी, सर्दी, समर, विंटर, ऑटम, इन सब का पूरा साइकिल चेंज हो गया है। और ह्यूमन इंटरफेरेंस क्यों है? वो बहुत सारा कटिंग ऑफ फॉरेस्ट है, है ना, इसकी वजह से पूरा प्लांट एनिमल लाइफ है, ये नेचुरल हैबिटेट पूरा इम्बैलेंस हो गया है और बहुत सारी स्पीशीज एंडेंजर्ड हो गई हैं, मतलब ख़त्म होने के कगार पे आ गई हैं। Poaching is an important word. Poaching का मतलब होता है शिकार करना, इलीगल शिकार करना, है ना, इलीगल तरीके से बिना परमिशन तो शिकार करने की नहीं है, लेकिन जब भी हम चोरी छिपे से अगर किसी का किसी भी जानवर का शिकार करते हैं then this is known as poaching, किसी भी रीजन से। ये black buck famous case Salman Khan, Rajasthan. इसके अलावा अगर हम देखें काजीरंगा में, काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है ये? असम में। इसमें वन हॉर्न राइनोसोर्स पाए जाते हैं, एक सींग के राइनोसोर्स। इनका इसके हॉर्न की वजह से इनकी पोचिंग होती है, इनका शिकार होता है, इसका हॉर्न निकाल लिया जाता है और जिसकी वजह से उनकी धीरे धीरे पॉपुलेशन कम भी हो रही है। अब पोचिंग की वजह से इनकी पॉपुलेशन कम हो जाती है। इलीगल ट्रेड ऑफ हाइड्स, उनकी स्किन, नेल्स, टीथ, टीथ किसके जनरली एलिफेंट के टीथ का होता है, हॉर्न्स, ब्लैक बक के हॉर्न्स और राइनोसोर्स के horns, as well as feathers. Feathers किसके? पिकॉक के या फिर जितने भी एग्जॉटिक बर्ड्स हैं इनके फेदर्स, इनकी फेदर्स बोले तो पंख। Some of these animals are tiger, lion, black buck, crocodile. Crocodile का इस्तेमाल, क्रोकोडाइल की स्किन का इस्तेमाल, crocodile skin is known as hide, यानी क्रोकोडाइल का हाइड का इस्तेमाल करते हैं जैकेट्स बनाने में और shoes and bag, hand bag बनाने में क्रोकोडाइल की स्किन का इस्तेमाल होता है। स्नो लेपर्ड, ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच के फेदर्स का ट्रेड होता है, पिकॉक, पिकॉक के फेदर्स। इसके लिए हमें अवेयरनेस इंक्रीज करने की ज़रूरत है और हमें लोगों को जो लॉज हैं वो और स्ट्रिक्ट होने की ज़रूरत है। फॉरेस्ट फायर, फॉरेस्ट फायर का भी बेस्ट एग्जांपल हम लोग ऑस्ट्रेलिया वाला देख सकते हैं, जो भी रिसेंट भी था और बहुत भयानक भी था, बहुत वाइड लेवल पे हुआ था, बहुत सारे एनिमल उसमें मारे गए थे, जल गए थे।
Forest fire is a threat to entire region, ये पूरे रीजन के लिए है, फ्लोरा और फाउना, फाउना और फ्लोरा दोनों के लिए, एनिमल्स और प्लांट्स दोनों के लिए बहुत खतरा है। It occurs में ये बेसिकली तीन रीजंस की वजह से होता है। नेचुरल फायर, नेचुरल फायर कैसे लगती है? बहुत गर्मी हो गई है, बहुत गर्मी होने से सन इज़ वेरी हॉट और जितने भी ग्रास लैंड जनरली जितनी भी घास है ये सूख जाती है, सूखने की वजह से गर्मी की वजह से उसमें आग लग जाती है। दूसरा लाइटनिंग की वजह से होता है, जैसे जब बादल गरजते हैं और लाइटनिंग होती है, बिजली चमकती है, तो जब जहाँ पे भी ये लाइटनिंग कहीं गिर जाती है कहीं पे, तो जहाँ भी गिरेगी वहाँ से आग लगनी शुरू हो जाती है, तो फिर ये फायर बढ़ती चली जाती है। ये फॉरेस्ट फायर का एक मेजर रीज़न है। Fire due to heat generated, ये देख लिया हम लोगों ने। हाँ, केयरलेसनेस ऑफ पीपल, जैसे बाहर लोग गए घूमने के लिए गए या फिर उस जगह से किसी ने क्रॉस किया और कहीं पे पत्ते पड़े थे, लीफ थे, ड्राई लीव्स थे या ड्राई ग्रास थी, ड्राई लीफ या ड्राई ग्रास के पास अगर किसी ने सिगरेट, जलती हुई सिगरेट छोड़ दी, या फिर हम लोगों ने कहीं पे पिकनिक मनाने गए और वहीं पे वो कोल की आग जी छोड़ दी वहीं पे ही, है ना, लकड़ी जलाई, तो जलती हुई लकड़ियाँ छोड़ दी, इससे फायर लग जाती है। या फिर हम लोगों ने कुछ भी आ, से कूड़ा इकट्ठा किया और उसको जला दिया, तो धीरे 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 वो फायर फैल जाती है। तो ये कुछ कुछ केयरलेसनेस ऑफ ह्यूमन रीजन भी होते हैं इसके। या कभी कभी जो लोकल लोग हैं, लो, लोकल जितने भी इनहेबिटेंट्स हैं, लोकल पीपल जितने भी हैं, ये लोग क्या करते हैं, उस आ, उस फॉरेस्ट एरिया को क्लीन करने के लिए भी वहाँ फायर लगा देते हैं, वहाँ आग लगा लेते हैं, लगा देते हैं, ताकि क्लीन होगा तो वहाँ पे वो एग्रीकल्चर करेंगे। ये भी एक रीज़न हो जाता है। अब कंट्रोल मेजर क्या हो सकते हैं? ह्यूमन कॉज्ड फायर है, इनको हमें रोकना चाहिए एजुकेशन के थ्रू, अवेयरनेस के थ्रू। लोगों को हमें अवेयर करना चाहिए, लोगों को हमें बताना चाहिए कि इससे जो ये फॉरेस्ट को हम लोग फायर के थ्रू हटा के यहाँ एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ करते हैं, इससे जो Soil है इसकी फर्टिलिटी कम होती है और वेस्ट पोल्यूशन क्रिएट होता है, एयर पोल्यूशन बहुत होता है और जो एनिमल और बर्ड्स जो उस जगह में रहते हैं उनको भी बहुत नुकसान होता है, उनकी भी बहुत पॉपुलेशन के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, जल जाते हैं वो। Prompt detection of fire, fire को फटाफट डिटेक्ट करना चाहिए और कोऑर्डिनेटेड नेटवर्क में सब लोग मिलके उसको ऑब्जर्वेशन पॉइंट्स बनाएं। और ग्राउंड पेट्रोलिंग, मतलब पेट्रोलिंग का मतलब होता है कि ऑफिसर्स वो घूम घूम के देखें, ऑब्जर्व करें, नज़र रखें और कम्युनिकेशन नेटवर्क टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इन्फॉर्म करके फटाफट जो भी फायर अगर हो जाए तो उसको कॉम्बैट कर लें, उसको कंट्रोल कर लें। नेशनल पार्क हम ऑलरेडी देख चुके हैं। इसके लिए हम लोग एक्स्ट्रा वीडियोस में हम लोग नेशनल पार्क, सेंचुरी और बायोस्फीयर रिजर्व में डिफरेंस देख सकते हैं। इनमें बेसिक डिफरेंस क्या होता है, ये तीनों ही जो एनिमल्स हैं इनको कंजर्व करने के लिए बनाया जाता है। एनिमल की, एनिमल, प्लांट्स, बर्ड्स, एनिमल्स में सब आ जाते हैं, बर्ड्स या फिर वाइल्ड लाइफ, इंसेक्ट्स, ये सब आ जाते हैं इसमें। इन सबको कंजर्व करने के लिए इन तीनों का इस्तेमाल किया जाता है। एक, एक रिलेटिव बैलेंस होने की सख्त ज़रूरत है। बैलेंस नहीं हुआ तो फिर finally it will be harmful to all of us. Indiscriminate killing नहीं होनी चाहिए, मतलब ऐसे ही पोचिंग नहीं होनी चाहिए, हंटिंग नहीं होनी चाहिए। इससे बहुत सारे एनिमल्स एक्सटिंक्ट मतलब गुम होने की स्टेज पे आ गए हैं कि वो एट द वर्ज ऑफ कि ख़त्म ही हो गए हैं। जैसे वल्चर्स की अगर हम लोग बात करें, है ना, वल्चर के डिप्लीट एक्सटिंक्ट होने का बेसिक रीज़न क्या था? वल्चर डाइक्लोफिनेक की वजह से एक्सटिंक्ट स्टेज में आए, है ना। इसकी डाइक्लोफिनेक क्या था? डाइक्लोफिनेक दवाई थी जो हम लोग अपने कैटल्स को देते थे और वो इनडायरेक्टली फिर जब कैटल जब मर जाते हैं तो उनको कौन खाते हैं? वल्चर्स। तो ये, ये डाइक्लोफिनेक वल्चर में गई और वल्चर धीरे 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 एक्सटिंक्ट स्टेज में आ गए। ये अगेन ह्यूमन, ह्यूमन इंटरफेरेंस की वजह से, है ना। अवेयरनेस प्रोग्राम, सोशल फॉरेस्ट्री और वन महोत्सव जैसे प्रोग्राम्स को कम्युनिटी लेवल पे और एनहेंस करना चाहिए, जिसकी वजह से लोग और अवेयर होंगे, फाइनली पार्टिसिपेट करेंगे फॉरेस्ट को और इंक्रीज़ करने में, उनकी क्वांटिटी को इंक्रीज़ करने में, एरिया को इंक्रीज़ करने में और एनिमल्स को प्रिजर्व करने में। बहुत सारी कंट्रीज़ ने लॉज पास किए हैं कि इनके ट्रेड और उनकी killing, killing of birds animals illegal है, ये गैर कानूनी है। इंडिया में भी इन सबको बैन कर दिया गया है। अभी साइट्स क्या है? International convention CITES has been established, ये इसको एस्टैब्लिश किया गया है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, इंटरनेशनल लेवल पे, जिसने बहुत सारी स्पीशीज़ को लिस्ट किया गया है, इनकी लिस्ट बनाई गई है, लिखा गया है एनिमल्स और बर्ड्स की, जिनके ट्रेड को स्ट्रिक्टली प्रोहिबिट कर दिया है, रोक दिया गया है। इनके कंजर्वेशन को इथिकल ड्यूटी बताया गया है कि हर व्यक्ति की ये नैतिक जिम्मेदारी है कि हम एनिमल्स और प्लांट्स को कंजर्व करें, उनको बचाएँ। Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora, ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुआ है अलग अलग सरकारों के बीच, गवर्नमेंट्स के बीच, और ये इंश्योर करता है international trade in specimen of wild animals and plants does not threaten their survival. मतलब अगर ट्रेड होता भी है किसी एनिमल के प्रोडक्ट का, तो जिसकी उसकी वजह से प्लांट और एनिमल की स्पीशीज़ के ऊपर कोई बहुत फ़र्क ना पड़े, ऐसा ना हो कि वो ख़त्म ही हो जाए। इसको हम लोग देखें तो पाँच हज़ार के आसपास फाइव थाउजेंड एनिमल्स और ट्वेंटी एट थाउजेंड प्लांट्स इसको प्रोटेक्ट किया। अब तो ये घर और फिगर और इम्प्रूव हो गया है। बेयर्स, डॉल्फिन्स, कैक्टी, corals, orchids, aloes are few examples. इसके साथ यूनिट फिनिश हो जाती है। Thank you so much.